Hello students, आप सभी का अक्षय एजुकेशन के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने परवलय के बारे में डिस्कस किया था। आज हम दीर्घवृत्त और अतिपरवलय के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले आज हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं दीर्घवृत्त। दीर्घवृत्त दीर्घवृत्त की डेफिनेशन क्या है देखिएगा। उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ जिनकी किन्हीं दो स्थिर बिंदुओं या निश्चित बिंदुओं से दूरियों का योग सदैव कांस्टेंट रहे, अचल रहे, उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ एक आकृति का निर्माण करेगा और वह आकृति दीर्घवृत्त कहलाएगी। अर्थात उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ जिनकी किन्हीं दो निश्चित बिंदुओं से दूरियों का योगफल सदैव अचर हो, दीर्घवृत्त कहलाता है। तो दीर्घवृत्त का डायग्राम हम इस प्रकार से प्राप्त करते हैं। यहाँ पर जो दो स्थिर बिंदु होते हैं उन्हें हम S और S डैश नाभि से व्यक्त करते हैं। यहाँ पर यदि कोई पॉइंट P1 है तो P1S, P1S dash, इन दोनों की दूरियों का जो योग होगा, यहाँ पर जो कोई अन्य पॉइंट है P2, P2S, P2S dash, ऐसे ही मान लो यहाँ पर कोई पॉइंट ले लिया P3, P3S, P3S dash, इन सभी की दूरियों का योगफल सदैव अचल रहता है। तो उन सभी बिंदुओं का जो बिंदुपथ होगा वह दीर्घवृत्त कहलाता है। यहाँ P1S plus P1S dash equal to P2S plus P2S dash equal to P3S plus P3S dash. और ये जो दूरियों का योगफल होता है यह हम आगे पढ़ेंगे, इसका मान सदैव 2a के बराबर होता है और 2a दीर्घ अक्ष की लंबाई होती है। हम इसको आगे अभी डिस्कस करेंगे, x अक्ष ये y अक्ष। तो यहाँ हमारे पास में दीर्घवृत्त की परिभाषा क्या हुई, उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ जिनकी तल में स्थित दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का योगफल सदैव अचर रहे दीर्घवृत्त कहलाता है। वह दोनों स्थिर बिंदु दीर्घवृत्त की नाभियां कहलाती है। परवलय में हमने एक ही नाभि पढ़ी थी, जबकि दीर्घवृत्त में नाभियों की संख्या दो होती है। वे दोनों स्थिर बिंदु दीर्घवृत्त की नाभियां कहलाती है। एक डेफिनेशन हमने और देखी थी परवलय के लिए, हमने एक डेफिनेशन पढ़ी थी कि परवलय के वक्र पर स्थित किसी बिंदु की जो नाभि से दूरी है और उस बिंदु की जो उसकी नियता से दूरी है उसका अनुपात सदैव एक के बराबर होगा, जबकि यहाँ ये एक नियता और यहाँ पर ये दूसरी नियता, दीर्घवृत्त की दो नियताओं का समीकरण है। तो यहाँ इस परवलय, ये P1 मान लिया x1 comma y1, तो P की S से दूरी और इस P1 की ही इस नियता से लंबवत दूरी का जो अनुपात होता है वह सदैव E के बराबर होता है और E को हम उत्केंद्रता कहते हैं, जिसका मान लेस देन वन होगा। तो यहाँ पर ये यदि इसकी नियता है तो एक डेफिनेशन हम और देखते हैं। दीर्घवृत्त के लिए बिंदु P1 की S से दूरी P1 S अपॉन इस ही बिंदु की उसकी नियता से दूरी, यहां पर कोई पॉइंट M है तो P1M इसका जो अनुपात होता है वह E उत्केंद्रता के बराबर होगा और ये जो उत्केंद्रता है E, इसका मान सदैव दीर्घवृत्त के लिए एक से छोटा होता है। तो यहाँ पर हम एक नोट लिख देते हैं, दीर्घवृत्त के लिए उत्केंद्रता ई का मान लेस देन वन होता है, अर्थात ई लेस देन वन। परवलय के लिए हमने इसका अनुपात बराबर लिया था, बराबर लिया था इसका मतलब उसका अनुपात एक है, तो परवलय के लिए उत्केंद्रता ई का मान सदैव एक के बराबर होता है। दीर्घवृत्त के लिए उत्केंद्रता का मान एक से छोटा होगा और नेक्स्ट टॉपिक जब हम अतिपरवलय पढ़ेंगे तो उसके लिए ई का मान सदैव एक से बड़ा होगा। तो ये परवल इस दीर्घवृत्त की डेफिनेशन हो गई। नेक्स्ट, दीर्घवृत्त के समीकरण। दीर्घवृत्त के जो समीकरण है वह दो समीकरण होते हैं। पहला समीकरण है x square upon a square plus y square upon b square equal to one, where a greater than b, मतलब ए का मान बी से बड़ा है। तो इसका जो डायग्राम है x axis y axis. Second जो इक्वेशन पढ़ते हैं हम वह है x square upon b square plus y square upon a square equal to one, और वही a ग्रेटर देन बी है, मतलब पहले वाले समीकरण में एक्स स्क्वायर के नीचे बड़ा मान था और दूसरी वाली समीकरण में वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा मान है। वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा मान है इसका मतलब उसकी अक्ष वाई अक्ष होगी, और यहाँ जो पहली समीकरण लिखी इसकी अक्ष एक्स अक्ष है। तो इस सेकंड वाले इक्वेशन का जो डायग्राम है वह वाई अक्ष पर बनेगा बड़ा, और इसकी जो नाभियाँ होगी, जैसे यहाँ पर जो नाभि थी वो एक्स अक्ष पर स्थित थी एस और एस डैश या एस वन और एस टू, यहाँ पर जो नाभि है वो इसकी वाई अक्ष पर स्थित होगी एस और एस डैश। तो यहाँ हम दीर्घवृत्त के समीकरण के दो प्रकार पढ़ेंगे, x square upon a square plus y square upon b square equal to one और x square upon b square plus y square upon a square equal to one. अब दीर्घवृत्त के बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं।
X axis, Y axis, ये दोनों इसकी नाभि एस, जिसके निर्देशांक होते हैं C comma zero, S dash, C comma zero. ये दीर्घवृत्त का केंद्र या शीर्ष। यदि दीर्घवृत्त x अक्ष पर बनता है तो x अक्ष उसकी दीर्घ अक्ष कहलाती है। अगर दीर्घवृत्त y अक्ष पर बनता है तो उसकी दीर्घ अक्ष y अक्ष कहलाती है। यहाँ जो समीकरण है वो हमने x square upon a square plus y square upon b square equal to one के लिए डिस्कस किया है, जहां a ग्रेटर देन b है। ये दोनों इसकी नाभि कहलाती है, ये इसकी दीर्घ अक्ष कहलाती है और y अक्ष इसकी लघु अक्ष कहलाती है। नाभि से जाने वाला जो लंब है ये इसका नाभि लंब कहलाता है। अब यहाँ ये पॉइंट ए, ये पॉइंट ए डैश, ये बी और ये बी डैश, अर्थात दीर्घ अक्ष के सिरे और ये तो केंद्र, और ये दोनों शीर्ष ए शीर्ष और ए डैश शीर्ष, ये दीर्घवृत्त के शीर्ष कहलाते हैं। हमें इस ए, ए डैश, बी और बी डैश अर्थात दीर्घवृत्त के जो सिरे हैं उनके निर्देशांक और लघु अक्ष के जो सिरे हैं उनके निर्देशांक ज्ञात करने हैं। तो हम जब दीर्घ अक्ष की बात करते हैं तो दीर्घ अक्ष एक्स अक्ष है और हम जानते हैं एक्स अक्ष पर y बराबर जीरो होता है। यहाँ जब हम y की जगह जीरो रखेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, तो x का मान आ जाएगा प्लस माइनस ए। इसका मतलब यहाँ जो a निर्देशांक है ये हो जाएगा a कॉमा ज़ीरो और जो a डैश है वो हो जाएगा minus a comma zero. Same इसी प्रकार से b जो है ये हो जाएगा ज़ीरो कॉमा बी और b डैश हो जाएगा ज़ीरो कॉमा।
minus B, B dash zero comma minus B. तो यहाँ हमने जो भी दीर्घवृत्त के बारे में हमने पढ़ा भी पहले वो हमने लिख दिया। यहाँ पर हम दो लाइनें और ड्रॉ कर देते हैं। नियता, ये दोनों दीर्घवृत्त की नियता कहलाती है। नेक्स्ट है दीर्घवृत्त क्रम संख्या दीर्घवृत्त के समीकरण x square upon a square plus y square upon b square equal to one. हम यहाँ जो भी कंडीशन है वो x square upon a square plus y square upon b square equal to one के लिए ही लिख रहे हैं। सेकंड जो इक्वेशन है उसके लिए हम नहीं लिख रहे, केवल हमें एक अंतर इतना सा करना होगा, एक्स स्क्वायर के नीचे हमेशा बड़ा मान और वाई स्क्वायर के नीचे हमेशा अपन छोटा मान रखेंगे, तो इस कंडीशन के आधार पर हम उसका मान निकाल पाएंगे। तो पहली कंडीशन हम लिखते हैं केंद्र मूल बिंदु जीरो जीरो, शीर्ष दीर्घ अक्ष पर इसके शीर्ष, और यहाँ जो हमने दीर्घ अक्ष पर इसके शीर्ष ज्ञात किए थे वो थे ए कोमा जीरो और माइनस ए कोमा जीरो, मतलब प्लस माइनस ए कोमा जीरो। दीर्घ अक्ष एक्स अक्ष होगी, लघु अक्ष वाई अक्ष होगी। दीर्घ अक्ष की लंबाई, दीर्घ अक्ष की लंबाई टू ए। यहां से जो ए की दूरी थी इस केंद्र मूल बिंदु ओ से वो ए है, यहाँ की जो लेफ्ट साइड की दूरी है वो भी ए है। ए प्लस ए टोटल जो दीर्घ अक्ष की लंबाई हो गई वो दीर्घ अक्ष की लंबाई होती है टू ए। सेम इसी प्रकार से लघु अक्ष की जो लंबाई होती है वह होती है टू बी। नाभि के निर्देशांक, नाभि के निर्देशांक अभी हमने देखे ए ई कॉमा जीरो, जहां ई उत्केंद्रता है तो एक प्लस ए ई कॉमा जीरो, और दूसरी जो नाभि होती है वो माइनस ए ई कॉमा जीरो, इसका मतलब नाभि के जो निर्देशांक हो गए वह है plus minus A E comma zero. नाभिलंब जीवा की लंबाई, नाभिलंब जीवा की लंबाई two B square upon A. Next नियता का समीकरण, नियता का जो समीकरण रहता है वह है plus minus A upon E. तो ये हमने इस दीर्घवृत्त के बारे में कुछ जानकारी लिखी। अगर दूसरा समीकरण आएगा तो हम बड़े वाले मान को हमेशा ए मानेंगे और छोटे वाले मान को हमेशा अपन बी मानेंगे, मतलब ए स्क्वायर और बी स्क्वायर मानकर यहाँ जो एक्स अक्ष के लिए कंडीशन चल रही होगी वो हम वाई अक्ष के लिए लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर जो शीर्ष है plus minus A comma zero, वहां जो शीर्ष बन जाएंगे वो zero comma plus minus A आ जाएगा। एक्स अक्ष जो दीर्घ अक्ष है वो एक्स अक्ष है तो वो वाई अक्ष बन जाएगी। लघु अक्ष जो वाई अक्ष है वो एक्स अक्ष बन जाएगी। दीर्घ अक्ष की लंबाई सेम टू ए, लघु अक्ष की लंबाई सेम टू बी। नाभि के जो निर्देशांक plus minus A E comma zero है, मतलब यहाँ जो नाभि है वो एक्स अक्ष पर स्थित है। जब वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा मान होगा तो वहां जो नाभि होगी वो वाई अक्ष पर स्थित हो जाएगी। तो इस प्रकार इस दीर्घवृत्त के हम सारे मान को ध्यान में रखते हुए दूसरा जो दीर्घवृत्त का समीकरण है उसके लिए हम मान लिख सकते हैं। तो यदि हम लिखना चाहें, हमें वैसे कंडीशन याद रखने की आवश्यकता नहीं है, एक ही कंडीशन हमें एक दीर्घवृत्त के समीकरण के लिए ध्यान में रखनी है। दीर्घवृत्त का दूसरा समीकरण हम लिख देते हैं x square upon B square plus Y square upon A square equal to one, और यहाँ ए ग्रेटर देन बी और यहाँ भी ए ग्रेटर देन बी, मतलब अब इसकी जो अक्ष है वो इसकी अक्ष वाई अक्ष हो गई, तो इसके जो शीर्ष केंद्र है जीरो कॉमा जीरो, इसके जो शीर्ष है वो अब उसकी अक्ष पर स्थित होंगे और उसकी अक्ष वाई अक्ष है, मतलब शीर्ष हो गए zero comma plus minus A. मान तो ए ही लिखेंगे, मान में कोई चेंजिंग नहीं, क्योंकि x की जगह जीरो रखा तो वाई स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर और y बराबर प्लस माइनस ए। दीर्घ अक्ष वाई अक्ष, लघु अक्ष।
एक्स अक्ष, दीर्घ अक्ष की लंबाई 2a, लघु अक्ष की लंबाई 2b। नाभि के जो निर्देशांक एक्स अक्ष पर थे, अब नाभि के जो निर्देशांक होंगे वो वाई अक्ष पर zero comma plus minus A E. नाभिलंब जीवा की लंबाई two B square upon A, और नियता का जो समीकरण था x बराबर वो हो जाएगा y equal to plus minus A upon E. Next है उत्केंद्रता, E बराबर c अपॉन ए। सी उसकी जो केंद्र है, केंद्र से नाभि की दूरी तथा केंद्र से दीर्घ अक्ष का जो एक सिरा है उसकी दूरी का अनुपात अर्थात c बटा ए उत्केंद्रता को व्यक्त करता है। तो उत्केंद्रता की डेफिनेशन हम लिखते हैं, दीर्घवृत्त के केंद्र से नाभि की दूरी तथा केंद्र से दीर्घ अक्ष के एक सिरे की दूरी का अनुपात उत्केंद्रता कहलाता है। अर्थात उत्केंद्रता E equal to C upon A. C, A और B इनके बीच में एक रिलेशन होता है जो दीर्घवृत्त के समीकरण में हम लिख सकते हैं C square equal to A square minus B square. ये दीर्घवृत्त में हम एक कंडीशन, एक फॉर्मूला जानते हैं C square equal to A square minus B square, जिसके आधार पर हम सी का मान ज्ञात कर सकते हैं। अगर सी का मान हमें ज्ञात है, ए का मान हमें दिया हुआ है, तो हम इस फॉर्मूले का उपयोग करके दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता का मान ज्ञात कर सकते हैं। अब मैंने दीर्घवृत्त की एक कंडीशन कही थी कि उसमें जो उत्केंद्रता का जो मान होता है वह सदैव एक से छोटा होगा। अब सी, सी तो क्या है, केंद्र से नाभि की दूरी अपॉन ए, केंद्र से इस दीर्घ अक्ष के एक सिरे की दूरी। तो देखो ए का मान सी से बड़ा है और सी में जब हम बड़ी संख्या का भाग लगा रहे हैं तो उसका मान हमेशा एक से छोटा प्राप्त होगा। इसलिए दीर्घवृत्त की जो नाभि है वह दीर्घवृत्त की जो उत्केंद्रता है उसका मान सदैव एक से छोटा प्राप्त होगा।
नेक्स्ट कंडीशन है, एक सरल रेखा द्वारा दीर्घवृत्त का प्रतिच्छेदन। यदि सरल रेखा y equal to m x plus c तथा दीर्घवृत्त x square upon a square plus y square upon b square equal to one हो, तो हमें स्पर्श करने का प्रतिबंध निकालना है। स्पर्श करने का प्रतिबंध का मतलब हम y की जगह y का मान रखेंगे, x में द्विघात समीकरण प्राप्त होगी और स्पर्श करने के प्रतिबंध के लिए जो मूल प्राप्त होते हैं वो समान होने आवश्यक है। इसका मतलब जब हम द्विघाती सूत्र का उपयोग करेंगे x बराबर minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, उसमें रूट के अंदर जो मान होगा हम द्विघाती सूत्र लगाएंगे minus b plus minus root b square minus four a c upon two a. अगर मूल समान है तो इस रूट के अंदर वाली वैल्यू का मान शून्य होना आवश्यक है। ये जीरो होगा तो ही हमारे पास में प्लस जीरो करेंगे और माइनस जीरो करेंगे, दोनों मूल कैसे प्राप्त होंगे, समान। तो हम इस कंडीशन का उपयोग करके यहाँ एक कंडीशन लिख सकते हैं, यदि सरल रेखा दीर्घवृत्त को स्पर्श करे स्पर्श करे तो c square equal to a square m square plus b square या फिर c equal to plus minus under root a square m square plus b square. तो हमें स्पर्श करने का एक प्रतिबंध प्राप्त हो गया, c बराबर plus minus under root a square m square plus b square. अगर हमें एक सरल रेखा दे दे, एक दीर्घवृत्त दे दे और स्पर्श करने का प्रतिबंध पूछे क्या ये सरल रेखा दीर्घवृत्त को स्पर्श करती है या नहीं, तो हमें क्या सिद्ध करना होगा, c की वैल्यू को under root a square m square plus b square के बराबर सिद्ध करना होगा। नेक्स्ट question देखते हैं एक।
X square upon sixteen y square upon nine equal to one. ये दीर्घवृत्त का समीकरण है। इसके लिए हमें इसके शीर्ष, नाभिलंब जीवा की लंबाई, नाभि के निर्देशांक, नाभि के निर्देशांक और उत्केंद्रता, इनके मान हमें ज्ञात करने हैं। सबसे पहले हम शीर्ष की बात करेंगे तो यहाँ हम पहले पहचानेंगे कि शीर्ष कौन सी अक्ष पर स्थित होंगे, मतलब इस दीर्घवृत्त की दीर्घ अक्ष और लघु अक्ष कौन कौन सी अक्ष होगी। X square upon a square plus y square upon b square equal to one से तुलना करेंगे, क्योंकि एक्स स्क्वायर के नीचे जो है वो बड़ा मान है, वाई स्क्वायर के नीचे जो मान चल रहा है वो छोटा मान है। तो दीर्घवृत्त की तुलना x square upon a square plus y square upon b square equal to one से करी, तो यहाँ a square equal to sixteen, तो ए का मान आ गया plus minus four, b square equal to nine, b का मान आ गया प्लस माइनस थ्री। अब हमें सबसे पहले शीर्ष के निर्देशांक निकालने हैं, तो यहाँ हम पहचान चुके एक्स स्क्वायर के नीचे बड़ा मान है, मतलब इसकी दीर्घ अक्ष एक्स अक्ष है, इसका मतलब इसके जो शीर्ष है वो एक्स अक्ष पर स्थित होंगे। तो फर्स्ट पॉइंट हम ज्ञात करते हैं शीर्ष, शीर्ष होते हैं plus minus a comma zero, plus minus a की वैल्यू है फोर कॉमा जीरो, ये इसके शीर्ष ज्ञात हो गए। नाभिलंब जीवा की लंबाई सेकेंड, नाभिलंब जीवा की लंबाई, और नाभिलंब जीवा की लंबाई होती है two b square upon a, two b square, b square का मान हमारे पास है नाइन अपॉन ए, ए की वैल्यू है प्लस माइनस फोर, लेकिन हम जब लंबाई ज्ञात कर रहे हैं तो माइनस नहीं रखते, हम केवल प्लस वाला मान रखते हैं। दो से चार दो बार कैंसिल हो गया, तो नाभिलंब जीवा की जो लंबाई है वह है नौ बटा दो। थर्ड पॉइंट, नाभि के निर्देशांक।
अब नाभि के निर्देशांक हमने पढ़े थे c कॉमा ज़ीरो, वो ए ई कॉमा ज़ीरो भी लिख सकते हैं क्योंकि हम एक फॉर्मूला पढ़ चुके ई बराबर c अपॉन ए, तो इससे जो c का मान होता है वो c बराबर ए ई बन जाता है। तो जो नाभि के निर्देशांक हम c कॉमा ज़ीरो लिख रहे थे उसे हम ए ई कॉमा ज़ीरो भी लिख सकते हैं। अगर c रहने दो, c है तो, और हम c और a और b के बीच में एक रिलेशन पढ़ चुके हैं c square equal to A square minus B square, तो हम जानते हैं कि c square equal to A square minus B square, c square equal to A square की जगह ए स्क्वायर का मान रखा सोलह, बी स्क्वायर की जगह बी स्क्वायर का मान रखा नौ, तो sixteen minus nine, C square equal to seven and C equal to plus minus root seven. अब c हमें मान ज्ञात हो चुका, c ज्ञात हो चुका, तो हम इस दीर्घवृत्त की नाभि के निर्देशांक लिख सकते हैं। तो नाभि plus minus C comma zero plus minus C, C की वैल्यू चल रही है रूट सेवन कॉमा जीरो, ये नाभि के निर्देशांक ज्ञात हो गए। अब फोर्थ पॉइंट में हमें उत्केंद्रता पूछी है, तो उत्केंद्रता का फॉर्मूला होता है E बराबर C अपॉन A। तो यहाँ ही हम फोर्थ पॉइंट लिख देते हैं, दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता E equal to C upon A. C की जगह C की वैल्यू पुट की, C का मान चल रहा था रूट सेवन अपॉन ए और A की जगह A का मान, A का मान चल रहा है फोर, तो रूट सेवन अपॉन फोर ये हमारे पास जो दीर्घवृत्त दिया हुआ है उसकी उत्केंद्रता ज्ञात हो गई। नेक्स्ट question, यदि दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता, उत्केंद्रता हटाकर शीर्ष लिख सकते हैं, शीर्ष जीरो कॉमा प्लस माइनस चार हो तथा नाभि के निर्देशांक, नाभि के निर्देशांक।
Zero comma plus minus root two हो तो दीर्घवृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो दीर्घवृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ हमारे पास दीर्घवृत्त का शीर्ष दिया हुआ है और जो शीर्ष है वो कौन सी अक्ष पर स्थित है, y अक्ष पर स्थित है। नाभि भी कौन सी अक्ष पर स्थित है, y अक्ष पर स्थित है। इसका मतलब जो हमारे पास में दीर्घवृत्त ज्ञात होगा उसकी दीर्घ अक्ष y अक्ष होगी, और यदि दीर्घवृत्त में दीर्घ अक्ष y अक्ष है तो दीर्घवृत्त का समीकरण हम क्या मानते हैं, दीर्घवृत्त का जो समीकरण है वो हम लिखेंगे x square upon b square plus y square upon a square equal to one. अब हमें ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का मान निकालना है और इस समीकरण में रखना है। अब हमें दिया हुआ क्या क्या है, शीर्ष दिए हुए हैं, तो शीर्ष मतलब शीर्ष दिए हुए हैं zero comma plus minus four, और हम जानते हैं ये क्या होता है, zero comma plus minus a होता है शीर्ष। तो ए की जो वैल्यू है वो फोर के इक्वल हो गई, प्लस माइनस फोर, तो ए स्क्वायर को हम सिक्सटीन लिख सकते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू हम ज्ञात कर चुके। नियत नाभि के जो निर्देशांक है, नाभि के निर्देशांक ये दिए हुए हैं zero comma plus minus root two, और नाभि के निर्देशांक हम जानते हैं, नाभि के निर्देशांक होते हैं zero comma plus minus c equal to zero comma plus minus root two. तो इससे तुलना की तो c का मान आ गया हमारे पास रूट टू। अब c का मान ज्ञात हो गया, यहाँ हमारे पास a का मान ज्ञात हो गया, तो हम c, a और b के बीच में एक रिजल्ट जानते हैं जिसका उपयोग करके हम b का मान ज्ञात कर सकते हैं, और हमें b का मान ही ज्ञात करना बाकी था। तो हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि c square equal to a square minus b square. C square, c square की वैल्यू है रूट टू का square two, a square, a square की वैल्यू है सिक्सटीन माइनस बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई sixteen minus two is equal to fourteen. A square B square दोनों की इक्वेशन समीकरण जो एक है उसमें मान रखा तो दीर्घवृत्त का समीकरण प्राप्त हो गया।
दीर्घवृत्त का समीकरण x square upon b square मतलब 14 plus y square upon sixteen equal to one. तो हमने एक अभी एग्जाम्पल किया था, उसमें दीर्घ अक्ष एक्स अक्ष थी, इसमें जो हमने एक एग्जाम्पल किया इसमें दीर्घ अक्ष वाई अक्ष है। बस इतना सा हमें ध्यान रखना है कि एक्स अक्ष यदि उसकी दीर्घ अक्ष होगी तो x square upon a square upon समीकरण लिखेंगे plus y square upon b square equal to one. और यदि दीर्घ अक्ष वाई अक्ष है तो x square upon b square plus y square upon a square equal to one. A और बी का आपस में परिवर्तन नहीं होता, वो एज इट इज ही रहते हैं जो फॉर्मूले में है। केवल जो एक्स अक्ष की कंडीशन चल रही थी वो वाई अक्ष में परिवर्तित हो जाती है। नेक्स्ट question, question number third, यदि दीर्घवृत्त की नाभि two plus minus two comma zero, two comma plus minus one लिख देते हैं, और नियता का जो समीकरण है वो x plus y equal to zero और उत्केंद्रता वन अपॉन रूट टू हो, तो दीर्घवृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो दीर्घवृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। सेम ऐसा question हमने परवलय में भी पढ़ा था, बस परवलय में जब हमने पढ़ा था तो उस स्थिति में नाभि और केवल नियता दोनों ज्ञात होना सफिशिएंट था, क्योंकि हम जानते हैं कि उसकी जो उत्केंद्रता है वो परवलय के लिए एक के बराबर होती थी, तो यहाँ जो उत्केंद्रता है वो एक से छोटी होगी, तो उत्केंद्रता का मान आवश्यक रूप से दिया गया होगा, पता होना जरूरी है, तो ही हम दीर्घवृत्त का समीकरण लिख सकते हैं। अब दीर्घवृत्त की डेफिनेशन के लिए हमने क्या लिखा था देखना, ये दीर्घवृत्त दीर्घवृत्त पर स्थित किसी बिंदु की उसकी नाभि से दूरी, और ये नाभि हमारे पास में दी हुई है plus minus two comma one.
ये एक्स अक्ष नहीं है अभी क्योंकि यहाँ प्लस माइनस टू कॉमा वन है, एक्स अक्ष इसके नीचे कहीं ना कहीं विद्यमान होगी। इस दीर्घवृत्त पर स्थित किसी बिंदु की नाभि से दूरी और नियता का समीकरण जो भी दिया हुआ है किसी भी प्रकार से, उस बिंदु की उस नियता से लंबवत दूरी का अनुपात उत्केंद्रता के बराबर होता है। यहाँ उत्केंद्रता एक बटा अंडर रूट दो है। तो इस फॉर्मूले जो हम पहले पढ़ चुके हैं उसका हम डिस्कस कर रहे हैं कि माना दीर्घवृत्त पर कोई बिंदु x कॉमा वाई, नाभि के निर्देशांक दिया हुआ है जिसे हम s लिख देते हैं, नाभि के निर्देशांक है प्लस माइनस टू कॉमा वन, तो बिंदु P की S से दूरी बटा बिंदु P की नियता से लंबवत दूरी, बिंदु P की नियता से लंबवत दूरी बराबर उत्केंद्रता, और उत्केंद्रता का मान किसके बराबर दिया हुआ है, रूट टू के, वन अपॉन रूट टू के बराबर। अब इसको आगे हम सरल करते हैं। बिंदु P की S से दूरी, दो बिंदुओं के मध्य की दूरी x2 माइनस एक्स वन का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर। तो एक ही पॉइंट लेना हमें नाभि के लिए, यहाँ प्लस माइनस टू कॉमा वन चल रहा है, तो यहाँ हमने सॉल्व किया x2 माइनस एक्स वन, तो x माइनस टू का whole square plus y minus one का whole square equal to root one upon root two, और P की नियता से लंबवत दूरी राइट साइड में गुणा हो गया, और लंबवत दूरी का फॉर्मूला हम जानते हैं a x one plus b y one plus c, x one y one की जगह एक्स वाई, ए का मान एक्स का गुणांक वन, बी का मान वाई का गुणांक वन और सी का मान अचर पद जीरो। तो one multiply x, one multiply y plus zero upon root a square plus b square, a square का मान है एक्स का गुणांक वन प्लस वन, सॉल्व किया root x square minus का फोर एक्स प्लस का four plus y square plus one minus two y equal to, यहाँ नीचे रूट टू ये रूट टू से मल्टीप्लाई होकर वन बाई टू और यहाँ बच गया एक्स प्लस वाई। दोनों तरफ स्क्वायर किया इस रूट को कैंसिल करने के लिए, तो दोनों तरफ स्क्वायर करने पर x square plus y square minus four x minus two y plus four plus one plus five equal to one upon two का स्क्वायर वन बाई फोर और एक्स प्लस वाई का whole square x square plus y square plus two x y. Four को लेफ्ट साइड में क्रॉस मल्टीप्लाई किया वज्र गुणा, तो four x square four y square minus sixteen x minus eight y plus twenty equal to x square plus y square plus two x y. सारी टर्म को लेफ्ट साइड में लेके गए तो four x square minus x square is equal to three x square plus three y square minus two x y minus sixteen x minus eight y and plus twenty equal to zero. ये जो समीकरण प्राप्त हुई यह समीकरण दीर्घवृत्त का समीकरण कहलाएगा। तो सेम हमने परवलय में जो कंडीशन पढ़ी थी वही कंडीशन हमने अभी दीर्घवृत्त में देखी, बस परवलय में जो बराबर में ई होता था उसका मान एक के बराबर होगा, जबकि इस दीर्घवृत्त की बात करें तो उत्केंद्रता का मान सदैव एक से छोटा होगा, जो हमारे पास में वन अपॉन रूट टू दिया हुआ था। तो हमने दीर्घवृत्त के बारे में डिस्कस किया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक इसी प्रकार से परवलय के अतिपरवलय के बारे में डिस्कस करते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक हम लेके नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं अतिपरवलय। अतिपरवलय की बात करते हैं।
ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ये इसका केंद्र, ये दोनों इसके शीर्ष, ये दो स्थिर बिंदु S और S डैश। अतिपरवलय की डेफिनेशन क्या है? उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ जिनकी दोनों स्थिर बिंदुओं से दूरियों का अंतर अचर रहे, अतिपरवलय कहलाता है। अब यहाँ अंतर कांस्टेंट रहना चाहिए, तो उन सभी बिंदुओं का जो बिंदुपथ है वह अतिपरवलय के समीकरण को व्यक्त करता है। यहाँ हमने एक पॉइंट P1, यहाँ हमने सेकंड पॉइंट लिया P2, यहाँ मान लो हमने थर्ड पॉइंट P3 ले लिया। यहाँ जो भी बिंदु प्राप्त होंगे उनकी दोनों बिंदुओं, दोनों स्थिर बिंदुओं से जो दूरियों का अंतर है वह समान होना आवश्यक है, अचर होना आवश्यक है। तो उन सभी बिंदुओं का जो बिंदुपथ है वो अतिपरवलय के समीकरण को व्यक्त करता है। तो अतिपरवलय की डेफिनेशन, परिभाषा क्या हुई? उन सभी बिंदुओं का बिंदुपथ जिनकी दो स्थिर बिंदुओं से दूरियों का अंतर अचर हो, अतिपरवलय कहलाता है। यहाँ हमारे पास पहला पॉइंट P1 था, इसका मतलब P1 की S से P1 की S डैश से, तो हम लंबाई दूरी की बात कर रहे हैं तो दूरी हम धनात्मक लेंगे, इसलिए हम पहले S डैश ले लेते हैं। तो P1 S dash minus P1 S is equal to P2 S dash minus P2 S।
P two S dash minus P two S. यहाँ पर तीसरा पॉइंट है तो पी थ्री एस डैश छोटा है, पी थ्री एस बड़ा है, तो यहाँ हम P three S minus P three S dash लिख सकते हैं। ऐसे ही हमारे पास में अनंत बिंदु होंगे जिनकी उन दोनों बिंदुओं से दूरियों को अंतर सदैव समान होगा, तो उन सभी बिंदुओं का जो बिंदु पथ है वह अतिपरवलय के समीकरण को व्यक्त करता है। और यहाँ भी सेम वो की वही कंडीशन, जो दो स्थिर बिंदु है वह दोनों अतिपरवलय की नाभियां कहलाती है। वे दोनों स्थिर बिंदु अतिपरवलय की नाभियां कहलाती है। अब अतिपरवलय के समीकरण भी दो प्रकार के हो सकते हैं। तो अतिपरवलय के समीकरण, अतिपरवलय के समीकरण, पहला अतिपरवलय का समीकरण हम पढ़ते हैं x square upon a square minus y square upon b square equal to one. दीर्घवृत्त के समीकरण में दोनों के बीच में प्लस का चिन्ह आता था, जबकि अतिपरवलय के समीकरण में माइनस का चिन्ह आता है। तो इसका जो डायग्राम है ये अतिपरवलय का वक्र है, यह स्थिर बिंदु S और यह स्थिर बिंदु S डैश। दूसरा समीकरण y square upon a square minus x square upon b square equal to one, वही ए बी से बड़ा है। अगर यहाँ x स्क्वायर के नीचे ए स्क्वायर बड़ा है तो हम y की जगह जीरो रख के x का मान निकाल सकते हैं। अगर यहाँ y स्क्वायर के नीचे बड़ा मान आ गया तो उसका चिन्ह पॉजिटिव होना आवश्यक है। अगर हम y square upon b square बोले और कहें कि ये मान बड़ा है तो x की जगह जीरो रखेंगे तो y स्क्वायर बराबर माइनस बी स्क्वायर होगा, जो कि संभव नहीं है। कहने का मतलब क्या है, दीर्घवृत्त में हमने x स्क्वायर और y स्क्वायर को एज इट इज रखा था, a square b square change हो गए थे, जहां दो बड़े वाले मान प्राप्त हो रहे थे उनको चेक करके, जबकि यहाँ पर a square b square as it is रहेंगे, वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर आपस में चेंज हो जाएंगे। तो ये जो अतिपरवलय है इसका डायग्राम।
इस प्रकार से प्राप्त होगा, एक्स अक्ष वाई अक्ष, ये इसकी नाभियां एस एस डैश। तो ये दो समीकरण हम अतिपरवलय के पढ़ते हैं। अब अतिपरवलय के बारे में हम कुछ जानकारी लेते हैं। यदि अतिपरवलय का समीकरण, यदि अतिपरवलय का समीकरण x square upon a square minus y square upon b square equal to one हो, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, नाभि एस बराबर c comma zero, S dash minus c comma zero, यह केंद्र, यह दोनों पॉइंट शीर्ष, यह दोनों नाभियां, नाभियों से जाने वाला अक्ष के लंबवत नाभिलंब, एक्स एक्सिस दीर्घवृत्त में हमने बोली थी दीर्घ अक्ष और वाई एक्सिस को बोला था लघु अक्ष। अतिपरवलय में एक्स एक्सिस होती है अनुप्रस्थ अक्ष, तो यह कहलाती है अनुप्रस्थ अक्ष, और जो वाई अक्ष होती है वह कहलाती है संयुग्मी अक्ष। तो इसके लिए भी हम एक सारणी बनाते हैं। अतिपरवलय का समीकरण x square upon a square minus y square upon b square equal to one. First point.
केंद्र जीरो जीरो। सेकंड पॉइंट शीर्ष, उसमें दीर्घवृत्त में हमने शीर्ष दीर्घ अक्ष पर ज्ञात किए थे, इसमें जो शीर्ष निकलते हैं वो अनुप्रस्थ अक्ष पर ज्ञात किए जाते हैं। इसका मतलब इसकी अक्ष एक्स अक्ष अनुप्रस्थ अक्ष है तो इसके शीर्ष एक्स अक्ष पर प्राप्त होंगे। एक्स अक्ष पर y बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, इसका मतलब शीर्ष हो गए plus minus a comma zero. अनुप्रस्थ अक्ष, एक्स अक्ष, संयुग्मी अक्ष, वाई अक्ष, अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई टू ए, संयुग्मी अक्ष की लंबाई टू बी, नाभि के निर्देशांक plus minus c comma zero, जिसे हम plus minus a e comma zero भी लिख सकते हैं, क्योंकि उत्केंद्रता का सूत्र सेम ही रहता है, ई बराबर सी अपॉन ए। नाभिलंब जीवा की लंबाई, नाभिलंब जीवा की लंबाई two b square upon a, और लास्ट नियता का समीकरण x equal to plus minus a upon e. Same एक ही कंडीशन हम दूसरे वाले अतिपरवलय के लिए लिखे तो ए बी जहां है एज इट इज रहेंगे, केवल जो एक्स अक्ष के निर्देशांक चल रहे थे वो वाई अक्ष में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ दीर्घवृत्त का समीकरण हम अतिपरवलय का समीकरण लिखते हैं x square upon second equation है।
Y square upon A square minus X square upon B square equal to one. इसके लिए केंद्र जीरो कॉमा जीरो, शीर्ष एक्स अक्ष पर थे तो यहाँ पर वाई अक्ष पर आ जाएंगे zero comma plus minus A, अनुप्रस्थ अक्ष एक्स अक्ष और संयुग्मी अक्ष अनुप्रस्थ अक्ष वाई अक्ष हो जाएगी। इसमें संयुग्मी अक्ष वाई अक्ष थी वो एक्स अक्ष में चेंज हो जाएगी। अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई टू ए, संयुग्मी अक्ष की लंबाई टू बी। नाभि के निर्देशांक जो एक्स अक्ष पर स्थित थे वह वाई अक्ष पर स्थित हो जाएंगे zero comma plus minus C. नाभिलंब जीवा की लंबाई same two B square upon A और नियता का समीकरण y equal to plus minus A upon E. Next, उत्केंद्रता की डेफिनेशन हम पढ़ चुके थे तो यहाँ हम डायरेक्ट फॉर्मूला ही लिख रहे हैं वापस। उत्केंद्रता E equal to C upon A. Diagram में देखना है एक बार, ये जो दूरी है वो A है शीर्ष, इसके कोऑर्डिनेट ए कॉमा जीरो और ये जो निर्देशांक है वो माइनस ए कॉमा जीरो, और इस केंद्र से इस नाभि की दूरी c। अब देखो नाभि की दूरी c ज्यादा है, a कम है, c का मान a से ज्यादा है, मतलब ऊपर वाली संख्या बड़ी है नीचे वाली संख्या छोटी है, इसका मतलब यहाँ जो मान है वह एक से बड़ा होगा, एक से बड़ा है, इसका मतलब उत्केंद्रता अतिपरवलय की उत्केंद्रता ई हमेशा एक से बड़ी होती है। तो उत्केंद्रता के बीच में रिलेशन याद रखना, परवलय के लिए ई बराबर एक, दीर्घवृत्त के लिए ई बराबर लेस देन वन और अतिपरवलय की जो उत्केंद्रता होती है वो ई ग्रेटर देन वन, एक से बड़ी होगी। दीर्घवृत्त में हमने फॉर्मूला पढ़ा था c square equal to A square minus B square, तो अतिपरवलय में हो जाएगा A square plus B square. सरल रेखा द्वारा अतिपरवलय को स्पर्श करने का प्रतिबंध।
दीर्घवृत्त में हमने देखा था c square equal to a square m square plus b square, तो यहाँ जो कंडीशन हो जाएगी माइनस बी स्क्वायर या फिर c equal to plus minus under root a square m square minus b square. एक question सॉल्व करते हैं अतिपरवलय का। Y square upon sixty four minus x square upon twenty five is equal to one. First condition इसके शीर्ष, सेकंड नाभि, थर्ड नाभिलंब जीवा की लंबाई एंड फोर्थ उत्केंद्रता। यहाँ हमारे पास शीर्ष ज्ञात करने हैं। वाई स्क्वायर के नीचे मान बड़ा है, वाई स्क्वायर के नीचे मान बड़ा है तो इसकी जो तुलना है हम y square upon a square minus x square upon b square equal to one से करेंगे। तो y square upon a square minus x square upon b square equal to one से तुलना करने पर a square equal to sixty four, a equal to plus minus eight, b square equal to twenty five, b equal to plus minus five. हमें शीर्ष के निर्देशांक निकालने हैं और शीर्ष y अक्ष पर है, मान a ही रहेगा लेकिन y अक्ष पर है तो zero comma plus minus a, तो फर्स्ट पॉइंट शीर्ष zero comma plus minus a, zero comma plus minus eight. Second नाभि के निर्देशांक, नाभि के निर्देशांक निकालने के लिए हम फॉर्मूला जानते हैं zero comma plus minus c, c का मान निकालना है और c का मान निकालने के लिए हमारे पास a और b दोनों का मान पता है, तो नाभि के लिए हम पहले लिखेंगे c square equal to a square plus b square. Solve किया, c square equal to a square की वैल्यू है sixty four plus twenty five, c square equal to एटी नाइन, तो सी की जो वैल्यू है प्लस माइनस रूट एटी नाइन। तो नाभि के निर्देशांक zero comma plus minus C, मतलब zero comma plus minus root eighty nine. तीसरी कंडीशन नाभिलंब जीवा की लंबाई, तो थर्ड कंडीशन नाभिलंब जीवा की लंबाई two B square upon A, two B square, B square की जगह बी स्क्वायर का मान twenty five upon A, A means eight, solve किया ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। और फोर्थ कंडीशन है उत्केंद्रता, E equal to C upon A, C की वैल्यू चल रही है root eighty nine upon A, A की वैल्यू चल रही है प्लस एट, तो रूट एटी नाइन अपॉन एट, और ये जो वैल्यू है सिक्सटी फोर होता है रूट के अंदर, ये एटी नाइन है, इसका मतलब ग्रेटर देन वन है, और उत्केंद्रता अतिपरवलय के लिए एक से बड़ी ही प्राप्त होगी। तो ये हमारे पास कोई सा भी समीकरण दे दे, चाहे अतिपरवलय हो चाहे दीर्घवृत्त हो, उनकी सहायता से हम शीर्ष, नाभि, नाभिलंब जीवा, उत्केंद्रता अर्थात जो भी हमसे पूछा गया हो उसका मान हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अब एक रिलेशन हमने दीर्घवृत्त में पढ़ा था, इसमें एक नोट और लिख लेते हैं हम, हमारा टॉपिक कंप्लीट है। दीर्घवृत्त में एक कंडीशन जो हमने डायग्राम पढ़ा था, ये ये नाभि थी एस, ये नाभि थी एस डैश, ये दूरी थी सी कॉमा जीरो, और ये जो दूरी थी माइनस सी कॉमा जीरो। दोनों नाभियों के मध्य की दूरी का मान, फर्स्ट कंडीशन, नाभियों के मध्य दूरियों का योग सदैव, ये दूरी सी, ये दूरी सी, टू सी होता है। डायग्राम को मिटा देते हैं, टू सी होता है। एक बात हमने और पढ़ी थी जिसे हमने नोट में नहीं लिखा कि दीर्घवृत्त पर स्थित किसी बिंदु की दोनों नाभियों से दूरियों का योगफल सदैव दीर्घ अक्ष की लंबाई के बराबर होता है और दीर्घ अक्ष की लंबाई होती है टू ए, जो हम सिंपल जो मानक रूप समीकरण पढ़ते हैं दीर्घवृत्त का x square upon a square plus y square upon b square equal to one के लिए, तो वो पॉइंट भी हम लिखते लिख देते हैं। दीर्घवृत्त पर स्थित किसी बिंदु की दोनों नाभियों से दूरियों का योगफल सदैव दीर्घ अक्ष की लंबाई, दीर्घ अक्ष की लंबाई और दीर्घ अक्ष की लंबाई टू ए के बराबर होता है। तो ये रिजल्ट हमें ध्यान रखना है कि दीर्घवृत्त पर स्थित किसी भी बिंदु की जब दोनों नाभियों से दूरियों का योगफल ज्ञात करेंगे तो उसका मान सदैव दीर्घ अक्ष की लंबाई टू ए के बराबर होता है। तो आज हमने दीर्घवृत्त और अतिपरवलय के टॉपिक को डिस्कस किया। अब नेक्स्ट क्लास में हम नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।